Hello everyone, welcome back to the 247, this is your daily current of a class और आज ची क्लास में हम कवर करने बाले हैं कुछ important questions यहाँ पर Okay, so कैसे हैं आप सब लोग यहाँ पर आप मुझे comment करके बता सकते हैं अगर आप यहाँ पर आच चुके हैं तो और इसके बाद हम अपना आज के जो session है उसको शुरू करेंगे important questions के साथ में तो देखते हैं आज का हमारा first question क्या है यहाँ पर So आपको क्या करना है आपको हर एक question का यहाँ पर मुझे comment करके answer बताना है कि first question का answer क्या हो सकता है उसके साथ साथ हम इन questions से लेटर जो भी important information हो गई उसको भी हाँ पर cover करेंगे okay so the first question here is who launched the new post a stamp to commemorate the 75th birth anniversary of Shri Vedanta Deshika okay so इनकी जो birth anniversary थी उसको commemorate करने के लिए हमारे जो postal department है उसने एक नया post release किया है ठीक है तो आपको बताना है उसको launch किस ने किया था आपको a b c d option में से मुझे आपर comment करके बताना है कि क्या यहां पर हमारा correct answer हो सकता है आपको यह birth anniversary इनका याद रख लेना है यहां पर जो हमारा correct answer है वो option number c है that is vice president of India that is M. Venkya Naidoo okay so vice president जो हमारे है यहां पर उन्होंने यह postal stamp जो है उसको release क्या है अब यहां पर आपके लिए जो important fact है वो है आपको जो भी आपर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से related जो भी आपको यहां पर facts पता है आप यहां पर मुझे comment करके बता सकते हैं like headquarter का अहां पर इसका New Delhi में है okay ऐसे जो भी facts है वो आप यहां पर comment करके बता सकते हैं इससे related static facts okay जो तक हम move करते हैं आज के हमारे next question के ओपर so 14th edition of Sino-Indian border trade opens at which border ठीक है तो यहां पर आपसे पुछा जा रहा है 14th edition किसका Sino-India border का ठीक है तो यह जो बोरड़ की बात हो रखे किस बोरडर की बात हो रखे हैं इंडिया और चाइन बोरड कीबात हो रखें ठीक है तो यह就 गे हैं यह तीनों ही क्या है इंडिया और चायना के बीच पीच पीच बॉर्ड है ठोटो यह तोतल सब्रस फैसे में तीन टीन वर्ड कि यादर खोए आपको थो अपको पता containmentू को सक्किम कि चिफ मिनेस्टर रहा को रहा पता है वह प्कुमार नीच आहएं फुलंग सवाम थान इंडिया के एटेंडिशंत नेपाइं नीक्स क्शल रहा है ठोर अन पक्राइब में पुछा जा रहा है what amount has been allocated by the government to assist states hit by the cyclone funny ठीक है तो जो state है hit हुए है किसके वज़े से cyclone funny की वज़े से वहाँ government उनको assist करने वाली है कितने amount से option number a b cd में से आपको बताना है यहाँ पर हमारा क्या अगर आपको पता हो सबसे ज्यादा जो खेट हुआ है वो कौन से है odysa है तो इसलिए सबसे ज्यादा जो यहाँ पर amount provide किया जाएगा odysa state को ही provide क्या जाना है total यहाँ पर amount जो provide क्या जाएग option number b जो है हमारा correct answer है that is 1086 करोड ठीक है तो आपको option number b जो है यहाँ पर याद रख लेना है अब वो state कौन-कौन से है total यहाँ पर कितने state को provide क्या जाना है यहाँ पर charge state को provide क्या जाएगा यह amount सबसे ज्यादा जो provide होना है वो किसको होगा odysa state को यहाँ पर provide होगा उसके बाद है who is the chief minister of odysa and who is the governor of odysa ओके सो देखते हैं आज के वाने next slide क्या है तो यह यहाँ पर आपको सामने information दी गए ओडिसा के जो चिफ minister है वो नवीन पतनायक है governor जो है गनेशिलाल है वेस्ट बेंगल की चिफ अगर पुछ जाएगा तो आप क्या बताएंगे बनवारेलाल पुरोहित जो है वो कहां के गवर्णर है तमिलाडू के गवर्णर है okay so I hope this is just clear to you आपको clear हो गया होगा एक important चीज ओवर है आपसे एक और question पुछ जा सकता है यहां से वह है help line number आपसे पुछ जा सकते है कि जो cyclone funny है उसके लिए कुन सा help line number जो है government शुरू किया है तो बता देंगे one nine three eight okay so one nine three eight जो help line number है वो शुरू किया गया है लोगों को help करने के लिए okay so I hope this is clear to you let's move to the next question दिखे अगर आपको यहां पर साई चीज से समझ में आ रही है है तो आप session को यहां पर like कर सकते हैं okay so this is the one question which is related to the arbitrary it arbitrary selected question है इसमें आपसे पुछा जा रहा है Peter Mahave passes away recently he was related to which field ठीक है तो यह जो है Peter Mahave है इनकी जुड है death हो चुकी है तो आपको मुझे बताना है कि कौन से field से letter है तो यहां पर जो कुछ main personalities होते हैं वो आपके लिए important होती है जो हम आपके लिए लेकर आते हैं ठीक है तो यह question आपके लिए important है और वो किस से letter है आपको option यहां पर A B से option में इस बताना है क्या correct answer हो सकता है यहां पर हमारा okay so the correct answer here is option number C that is acting ठीक है तो वो किस से letter है acting से letter है okay so move करते हैं आज के हमारे next question के उपर so this is the one most important question for you आज के class में ठीक है so which day is celebrated as a world press freedom day world press freedom day जो हो किस दिन बनाया जाता है आपको बताना है A B C D option में से हाँ पर हमारा क्या correct answer हो सकता है okay so आपको बताना है इनका क्या correct answer है इस question का correct answer आपको बताना है आप दिखें फर्स्ट जो में था वो कैसे मनाया गया था as a may day या फिर labor day की तरह मनाया गया था second में जो था वो क्या था tuna day था जो tuna क्या है यहाँ पर एक fish का नाम है third में जो है वो कैसे मनाया जाता है वोल्ड प्रेस फ्रीडम डे की तरह मनाया जाता है ओके सो अप्शन नुबर थी इस दा क्रेक्टान सी इस दा क्रेक्टान सो हो ठीक तो आपको यहाँ पर क्या याद रख लेना था ऑप्शन अबसी हम को यहाँ पर याद रख लेना था इसका थीम भी देखते है नेक्स स्लाइड में ओके सुछ यह आपको तीम दिया गया जो आपके लिए मुश्ट इंपोर्टेंट है मीडिया फोडेमोक्रेसी जर्णल जर्नलिजम एनए लेक्शन इन ताइम्स ओफ डिस इन्फोरमेशन ओकी सो यह का थीम रहा था मीडिया फोड़ देमोक्रेसी कडी अब यह हां पर क्या important है वर्लड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स वाइव आपके लिए इंपुर्टेंटत है , तेखर जूर आपको मुझे बताना है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स फ्रीडम इंडेक्स जो आंग इसमें इंडिय को रेंक था। गर किसे किया था वड़ प्रेस प्रेजुक्षी अंडेक्स को नोर्वे प्रेस भार्वेस प्रेस वर्ड प्रेस हो उगा शेश पुछा याश्या पर आप Boss की बता awakening तो यहां पर दिखे अगर आप से पूछा जाएगा वर्ड प्रेस फ्रीडम प्राइस के बारे में तो आप क्या बता देंगे को थो है वो दोनों नाम इंपोर्टम उनको गया आप जाए विखाए टूर्ड चीज अगया है आप से अपो पुछ पर कोन है अगर आपको पता ह। वो Samsung है, okay, सबसे बड़ी smartphone company अगर आप से पुछा जाएगा, वो कौन से है, Samsung company है, लेकिन second number पर कौन आता था, Apple आता था, ठीक है, Apple company जो थे, second पर थी, लेकिन अभी उसको overtake कर दिया है, किसी company ने, जो second, सबसे बड़ी smartphone company बन गई है, और वो कौन से company, option number D is the correct answer here, that is Huawei, ठीक है, Huawei जो है, यहाँ पर company है, जो क्या बन गई है, second biggest smartphone company बन गई है, यानि Apple क्या आता है, अब Huawei की बाद में आता है, okay, आपको अगर पता हो, Samsung की सबसे बड़ी company, जो इंडिया में open की थी, मुझे जब इंडिया में आय था हूँ, कहाँ पर open की थी, Noida में, ठीक है, so सबसे बड़ smartphone company, जो यहाँ पर Samsung के open हुई थी, कहाँ पर हुई थी, Noida में हुई थी, okay, so move करते हैं, आच के मारे next question के उपर, so who among the following awarded France highest civilian owner, ठीक है, तो France का सबसे बड़ा civilian owner, इन में से किसको दिया गया है, आपको बताना है, he was the former chairman of the Istro, ठीक है, तो Istro को a former chairman भी रह चुकी है, तो आपको बताना है क्या correct answer है, तो यहाँ पर आप option number C, जो है, उसको ignore कर सकते हैं, A, B, C, D में से आपको बताना है, यहाँ पर क्या correct answer है, okay, so option number A is the correct answer here, that is A.S. Kiran Kumar, ठीक है, तो A.S. Kiran Kumar, जो है, उन को क्या दिया गया है, highest civilian owner यहाँ पर दिया गया है, अब आपको क्या पता होना चाह है, headquarter कहां पर है, इसका Bengaluru में है, okay, और अगर आप से इसके chairman, पुछा जाएगा, इस time पर, वो कौन है, option number B, हो जाएगा, आपका correct answer, that is K.S. Kiran, ठीक है, तो K.S. Kiran कोन है, इस रोकी chairman है, okay, so let's move to the next question, who won the Aliyev wrestling tournament in Russia, ठीक है, यह tournament हुआ, कहा पर था, venue क्या था, Russia, इसका venue रह है, आप से पुछा जारे है, इसको इसमें gold medal किसने जीता है, A, B, C, D, option में से क्या correct answer है, यहाँ पर, आप अगर देख रहे होंगे, wrestling में पीछे जो medal जीते जा रहे है, सारे ही बजरंग पुनिया जीत रहे है, again, यह वाला जो gold medal था, इस पूरे tournament को जीता है, वो 65 kg, अगर आपको पता हो, उन्होंने अभी recently क्या जीता था, Asian Wrestling Championship जो थी, उसमें gold medal जीता था, इंडिया ने एक ही gold medal जीता था, Asian Wrestling Championship में, जो कहां पर हुई थी, Shian, China में हुई थी, एक जो gold medal जीता था, इंडिया ने जीता था, बचरंग पुनिया ने जीत लिया था, okay, I hope कि आपको सार चीज़े जो है अच्छा समझ में आ गए होंगी यहां से, मूँ करते है हमारे next question के ओपर, so which IIT will set up as center of excellence for waste to wealth in partnership with a government, तो government के साथ मिलका कौन से IIT यहां पर waste to wealth, center of excellence जो है, उसको शुरू करने वाले है, आपको यहां पर comment करके बताना है, A, B, C, D option में से हमारा क्या correct answer हो सकता है, देखो, waste to wealth, यानि जो हमारा waste होता है, इसको धंग से तरीके, धंग के तरीके से यहां पर use कया जाए, यह पूरे scheme का aim रहा है, तो यहां पर जो हमारा क्या क्या है, option number A है, that is IIT Delhi, okay, so आपको यहां से क्या याद रख लेना है, IIT Delhi याद रख लेना है, okay, so देखते हैं हम जो आप से आने वाले examination में पूछा जा सकता है, तो आपको बताना है, इसका venue क्या रहा है, A, B, C, D, option में से क्या रहने वाला है, okay, so यहां पर जो हमारा क्या हो जाता है, option number C, that is Japan, ठीक है, तो आपको Japan में याद रख लेना है, Women Handball Championship, जो है, वो कहां पर होगी, Japan में हो जाए आपको बताना है, इसमें से कौन सा correct answer है, A, B, C, D, option में से क्या correct answer है, यहां पर, okay, so 16th ministerial meeting, जो है, Asia cooperation dialogue की, वो कहां पर, किस city में शुरू हुई है, अगर आप से इसा पूछा जाएगा, तो आपके बता देंगे, Doha, that is in Qatar, ठीक है, तो आपको बता हो, Qatar, जो है, उसकी capital क्या है, Doha है, ठीक है, वही venue रहने वाला है, इस meeting का, आपसे कोई चीज यहां पर पूछी जा सकती है, कि what was the theme, ठीक है, तो यहां पर अगर आपसे theme पूछा जाएगा, तो आप बता देंगी, Partners in Progress, वो इस पूरी meeting का क्या रहा था, यहां पर, theme रहा था, okay, I hope आपको सारी next six months, going to call location case, ठीक है, तो एक fraud case की वज़र से, Sabi, जो हमारा security exchange board of India है, ठीक है, उसे किसको band कर दिया, यहां पर, कौन सी exchange company है, जिसको यहां पर छे महिने के लिए band किया है, यह काफे important question है आपके लिए, और यहां पर जो हमारा correct answer है, वो क्या है, national stock exchange है, okay, so यहां पर जो हमारा यहां पर हमारा correct answer हो जाएगा, पूरा fraud case था, जिसके वज़र से, यह पूरा band लगा दिया गया है, अगर आपसे abound पूछा जाए, कि Sabi, उसे कितने पैसे का band लगाया, इसके उपर claim लगाया है, तो आप बता देंगी, 1100 करोड, okay, so पूरा जो find लगाया है, Sabi ने national stock exchange के आप मुंबई बता देंगे, okay, again आपको बता हूँ, Sabi जो है, इसका headquarter कहाँ पर है, मुंबई में है, और Sabi के chairman कोन है, अजय त्यागी है, okay, so आज के class हमने total 12 questions किये ही थे, जो आपकी last day, that is Saturday से थे, ठीके, तो आपके आने वाले Monday, जो class होगा, उसमें हम सारे questions को cover करेंगी, जो भी Sunday तक news आती है, okay, I hope कि आपको यह साई चीज़े समझ में आती होंगे, आपको session अच्छा लगता होगा, so अगर आपको session अच्छा लगता है, तो आप session को like कर सकते हैं, okay, so thank you so much and have a good day.